आज के इस वीडियो के अंदर यार हम लोग बात करने वाले हैं कि होम लोन का जो इंटरेस्ट का अमाउंट होता है ना, वो इनकम टैक्स में कहाँ दिखाया जाता है। जी हाँ, तो देखिए ये न्यू टैक्स रिजीम आने से ना पंगा हो चुका है। कई लोगों को मालूम नहीं चलता कि कॉलम भाई ये अनेबल कैसे करना है। I T R one के अंदर बात करो, टू के अंदर बात करो, थ्री के अंदर, फोर के अंदर। और होम लोन के अंदर एक ना एक सेंसिटिव डिडक्शंस भी होती है जिसके ऊपर कई सारी कंडीशंस होती है, कई लोग ऐसे ही ले लेते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिडक्शंस कैसे लेनी है आईटीआर के अंदर, कब लेनी है और यहाँ पे क्या लिमिट्स है उसके ऊपर, तो ये सब कुछ जानने को मिलेगा भाई आज आप लोगों को एक ही वीडियो के अंदर। यार स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूंगा, आईटीआर की फाइलिंग और टैक्स प्लानिंग के ऊपर हम लोगों ने अपना पूरा भाई प्रैक्टिकल कोर्स लॉन्च कर रखा है, बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर। हर एक सेगमेंट की भाई टैक्स प्लानिंग और टैक्स फाइलिंग आपको सीखने को मिल रही है। Link in the description box, एक बार प्लीज जरूर चेकआउट कर लेना। या फिर अगर आप एक्सपर्ट के थ्रू फाइलिंग भी कराना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। पहले देखिए, अगर मैं सीधा सीधा पॉइंट के ऊपर बात करूँ कि डिडक्शंस कौन कौन सी मिलती है होम लोन के अंदर, तो एक तो आपको इंटरेस्ट की डिडक्शन मिलती है सेक्शन 24 के अंदर। वहां पे भी अगर मैं ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर बात करूं, सेल्फ ऑक्यूपाइड और let out property दोनों पे अलाउ है, लेकिन न्यू टैक्स रिजीम के अंदर केवल let out property पे अलाउ रहती है। बाकी एटीसी के अंदर डेढ़ लाख रुपए की प्रिंसिपल अमाउंट की डिडक्शंस और उसी के अंदर स्टैम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन चार्जेस सब कुछ ऐड किया होता है। इसके अलावा दो डिडक्शंस और होती है, ए टी डबल ई करके और ई ई ए करके, और ये सेंसिटिव डिडक्शंस होती है, लेकिन इसके ऊपर कंडीशंस होती है जो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो भाई मैं सीधा यहाँ पे आ चुका हूँ अपने I T R one form के ऊपर। देखो I T R one और फोर का फॉर्मेट ना एकदम मतलब, अ, सेम है, ठीक है। तो I T R one का आप सीख लो, फोर का अपने आप आ जाएगा। ऐसे मैं आपको I T R to का बता दूंगा। पहली चीज तो भाई आपको ध्यान रखना है, अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पे भाई होम लोन का टैक्स का बेनिफिट लेना है तो पहले आपको न्यू टैक्स रिजीम से ऑप्ट आउट करना पड़ेगा, यानी जनरल इन्फॉर्मेशन या पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाकर ये जो ऑप्शन आपका पहले नो रखा था उसको आपको यस करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप देखोगे तो income from the house property का आपको कॉलम मिलने वाला है। जी हाँ, तो यहाँ पे जब आप अपनी टोटल इनकम डालते हैं, जहाँ पे salary, house property, other sources सारी इनकम दिखाई देती है, वहीं पे आपको हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम मिलेगा। तो यहाँ पे ऐड डिटेल्स पे क्लिक करना है। अब देखो यहाँ पे दो ऑप्शन पूछने वाला है। अगर देखो अगर आपकी खुद की प्रॉपर्टी है, आप रह रहे हैं, उसी के ऊपर आपने होम लोन ले रखा है, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड आपको चूज करना है और इससे आपके दो कॉलम खुल जाएंगे। अगर आपने न्यू टैक्स रिजीम सेलेक्ट कर रखा है तो ध्यान रखना ये interest payable on borrow capital वाला जो कॉलम है वो ओपन नहीं होने वाला है। जी हाँ, या फिर डिसेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर बेनिफिट चाहिए होम लोन के ऊपर दो लाख रुपए तक के इंटरेस्ट का डिडक्शन, तो इस वाले कॉलम के अंदर आपको इंटरेस्ट का अमाउंट डालना है। अब ये इंटरेस्ट ऐसा नहीं है कि हर बार ही सीधा दो लाख रुपए की डिडक्शंस ले ली, ऐसा नहीं करना है। बैंक से बाकायदा एक इंटरेस्ट का सर्टिफिकेट मिलता है जिसके अंदर प्रोपोर्शनेट दिया होता है कि इस साल आपका इंटरेस्ट आपने इतना पे कर रखा है और आपने प्रिंसिपल इतना पे कर रखा है। तो यहाँ पे भाई जैसे आप होम लोन का टैक्स का बेनिफिट उठाओगे, जैसे मैंने दो लाख रुपए डाल दिया, ये सीधा माइनस के अंदर चला जाएगा, ठीक है।
ऐसे ही मान लो अगर आपको रेंटल प्रॉपर्टी के ऊपर लेना होता तो यहाँ पे आपको let out choose करना है, ऊपर आपको रेंट की अमाउंट वगैरह डाल देनी है। जैसे मान लो मैंने पाँच लाख रुपए डाल दी, ठीक है। फिर नीचे मान लो मैंने उसी प्रॉपर्टी के ऊपर होम लोन भी ले रखा है तो उसका भी इंटरेस्ट का डिडक्शंस यहाँ पे मैं ले सकता हूँ। और ध्यान रखना ये वाला जो डिडक्शंस है वो न्यू टैक्स रिजीम के अंदर भी अलाउ है ओल्ड ओल्ड के साथ में, मतलब ओल्ड में तो दोनों चीज़ें, लेकिन न्यू के अंदर केवल let out property पे मिलेगा, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पे नहीं मिलेगा। इसी तरह भाई अगर मैं I T R to की बात करूँ तो उसमें बहुत सारे शेड्यूल्स होते हैं, I T R three के अंदर भी सेम कॉन्सेप्ट होता है, तो वहां पे आपको जाना पड़ता है एचपी शेड्यूल के अंदर, जिसको हम लोग हाउस प्रॉपर्टी बोलते हैं। और भाई वहां पे भी सेम कहानी है, अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पे चाहिए तो इस वाले आपको ऑप्शन को नो से आपको यस में कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पे शेड्यूल हाउस प्रॉपर्टी के अंदर ITR 1 के अंदर हमसे कोई डिटेल्स नहीं मांगता, ITR 4 के अंदर डिटेल्स नहीं मांगता, लेकिन यहाँ पे बाकायदा प्रॉपर्टी का एड्रेस मांगता है। तो यहाँ पे आपको बाकायदा पूरा प्रॉपर्टी का एड्रेस डालना है। ये ये भी पूछेगा कि आप खुद ही अकेले सिंगल ऑनर है प्रॉपर्टी के या फिर लेट सपोज आपके साथ में कोई और भी है, तो अगर जॉइंट ऑनर है आपका जो भी परसेंटेज है वो आप बांट सकते हैं। और येस बटन पे क्लिक करते जो भी आपके साथ में को ऑनर रहेगा उसका नाम और उसका पैन कार्ड नंबर भी आप दे सकते हो। फिर यहाँ पे भाई सेम ऑप्शन आएगा सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का, जैसे आपने सेलेक्ट किया तो ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर ये कॉलम दिखेगा आपको interest payable on the borrow capital का, जिसके अंदर आप दो लाख रुपए तक का इंटरेस्ट आराम से क्लेम कर सकते हो। बाकी अगर मैं सेल्फ let out property की बात करूं तो यहाँ पे एक एडिशनल पॉइंट आ जाएगा, आपको टेनेंट का यहाँ पे नाम भी डालना पड़ेगा, नीचे आपको रेंट का अमाउंट डालना है और यहाँ पे आप देख सकते हो interest payable on the borrow capital, ये वाले कॉलम के अंदर आपको इंटरेस्ट डालना है। तो जैसे हम लोगों ने पहले पाँच लाख रुपए दिखाया था ITR 1 और 4 के अंदर, सेम वैसे ही यहाँ पे ITR 2 और 3 के अंदर आप इस तरीके से डाल सकते हो, कॉलम्स आपको सेम मिलेंगे। बोरो कैपिटल के अंदर आप अपना इंटरेस्ट का डिडक्शंस ले सकते हो। इसी तरह मान लीजिए आपके होम लोन के अंदर जो प्रिंसिपल का अमाउंट है या फर्स्ट ईयर जब आपने होम लोन लिया तब ऑब्वियसली बात है नए घर के ऊपर स्टैम्प ड्यूटी वगैरह सब पे किया होगा, तो उसका डिडक्शन आपको एटीसी के अंदर मिलता है। भाई एटीसी की मैक्सिमम लिमिट ही डेढ़ लाख रुपए, तो इसके अंदर केवल आपको होम लोन का प्रिंसिपल अमाउंट नहीं, आपका लाइफ इंश्योरेंस का प्रीमियम, पीपीएफ के अंदर कंट्रीब्यूशन, पाँच साल के टैक्स सेविंग एफडीज हो गई, ईएलएस म्यूचुअल फंड, बच्चों की फीस, ये सब कुछ मिला करके ही डेढ़ लाख रुपए के अंदर आपको कवर करना होता है। इसी तरह अगर आप ITR 2 और ITR 3 के अंदर भी जाएंगे तो यहाँ पे चैप्टर सिक्स ए करके जो होता है वहां पे आपको सिंपली जो है एटीसी का कॉलम देखने को मिल जाता है, जिसमें मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए का डिडक्शन आप ले सकते हो। अब भाई होम लोन के ना दो एडिशनल सेक्शन और होते हैं, एक होता है एटी डबल ई करके और एक होता है एटी ई ई करके। जी हाँ, और दोनों ही यहाँ पे होम लोन के इंटरेस्ट से रिलेवेंट सेक्शन है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है क्योंकि उसके ऊपर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है। एटी डबल ई के अंदर क्या कंडीशन है, पहली चीज़ तो ये कि आपका लोन जो है अप्रैल 2016 से मार्च 2017 के बीच में अप्रूव होना चाहिए, यानी फाइनेंशियल ईयर 16 और 17 हो गया। बाकी जो लोन का अमाउंट है 35 लाख से कम होना चाहिए, प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है वो भी 50 लाख से कम होनी चाहिए। तो देखिए सेक्शन 24 के अंदर जो 2 लाख की आपने डिडक्शन ली, ठीक है, वो भी यहाँ पे आपको कम पड़ रही है। मान लीजिए आप 3 लाख रुपए का इंटरेस्ट पे कर रहे हो या 2.5 लाख रुपए का इंटरेस्ट पे कर रहे हो, तो 2 लाख पहले आपको सेक्शन 24 के अंदर लेना है। फिर भी अगर पचास हज़ार रुपये बच जाता है और मान लीजिए आपकी ये सारी कंडीशन फुलफिल होती है, तो एटी डबल ई के अंदर एक्स्ट्रा पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन आपको यहाँ पे अलाउ हो जाएगी। इसी तरह अगर मैं ई ई ए की बात करूँ तो ये एक इसका एडिशनल वर्जन है। यहाँ पे कंडीशंस ये है कि अप्रैल 2019 से लेकर मार्च 2022 के बीच में आपका लोन अप्रूव होना चाहिए, प्रॉपर्टी की जो स्टैम्प वैल्यू है वो 45 लाख से कम होनी चाहिए, तभी आप इस डिडक्शन को ले सकते हो। तो यहाँ पे भी सेम कहानी है, इंटरेस्ट अगर आप इतना ज़्यादा पे कर रहे हो कि 2 लाख से भी ज़्यादा का इंटरेस्ट है तो सेक्शन 24 के अंदर 2 लाख ले लिया, फिर एडिशनल 1.5 लाख रुपए तक का डिडक्शन आप इस वाले सेक्शन में ले सकते हो। लेकिन भाई उसके लिए कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, ऐसा नहीं है अभी आपने रिसेंटली होम लोन लिया है तो बस आपने ये सारी डिडक्शन यहाँ पे अवेल कर ली। बाकी यार अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी की बात करूँ या फिर जॉइंट लोन होम लोन की बात करूँ तो उस केस में मैंने एक सेपरेट ऑलरेडी जो है ना वीडियो वगैरह बना रखा है, तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज जरूर चेकआउट कर लेना। बाकी गाइस अगर आप मुझसे सीखना चाहते हैं हर एक सेगमेंट की प्रैक्टिकल ITR Filing के साथ में टैक्स कैसे बचाना है, link in the description box, expert के थ्रू फाइल कराने के लिए भी आपको लिंक मिल जाएगी। बाकी अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.